पूरी दुनिया इसे फ्रेंट्सिप डे के नाम से मनाती है आज हम ऐसे शक्स की बात करें जिसकी दोस्ती इंसानों से नहीं बलकि परिंदों से हैं एक नहीं हजारों परिंदे उसके दोस्त हैं इनका नाम है हस्मुख भाई दो बरिया या राज जूनगर जिले के केशोद गाउं में रहते हैं इनके मित्र रोज बिना रोग टोकिन से मिलने आते हैं सुबा होते ही इनके दोस्तों की कतार लग जाती है जिसमें तोते, गवरईया और अलग-अलग प्रकार के परिंदे हस्मुख भाई के घर से बाहर निकलने का इंतिजार कर रहे होती हैं इनके लिए हस्मुख भाई ने एक विशेस प्रकार की विवस्ता भी की है इन सब को बैटने के लिए लाखों रूपए खर्च कर आशियाना बनाया है शुरुआत में या दोस्ती तो दो परिंदों से शुरू हुई थी, अब या हजारों तक पहुच गई है शुरुआती दिनों में दो परिंदों को इन्हों ने बाजरे के दाने खिलाए इसके बाद परिंदे रोज घर के दर्वाजी पर आने लगे हस्मुख भाई का भी लगाओ बढ़ता गया और इन्हों ने उसके लिए पाईप और स्टील से खास प्रकार का मंच तैयार किया जिस पर हजारों परिंदे रोज बैटते हैं हस्मुख भाई अब अकेले नहीं पूरा परिवार परिंदों की सेवा करता है करता है। है है हुए उसको खिला देता हुए। उन्हे है उसमें ही डल देता हुए। इसलिए मे की केश के पाईप भाई भाई है। पहो प्रोझको था जाता एक दिन भर खाता है तो सात मन दून्दा इससे महीं दाल ता हूं हर साल करीब डेर से दो लाख रूपए की बाजरे और ज्वार वह इन परिंदों को खिलाते हैं सुबा होते ही इन परिंदों की आवाज शुरू हो जाती है परिवार के सभी लोग ज्वार और बाजरा लेकर इन परिंदों को खिलाते हैं और अब यह आकरशर का केंद्र है यह सिल्सला पिछले 26 सालों से लगातार जारी है इनके बनाए गए खास प्लेटफॉर्म पर हजारों परिंदे आकर रोज बैटते हैं करीब 7000 परिंदे रोज आते हैं जिसमें तोते, गिलहरी, कबूतर, गुरया, प्रमो ग्रूप से हैं बगर किसी भै के परिंदे यहाँ पर अपना दाना चुनते हैं पंचियों के साथ इनकी या दोस्ती वाकई, काबिले तारीफ है और यह खास बात है कि औरगैनिक तरीके से उगाई गई ज्वार और बाजरा परिंदों को खिलाते हैं बीरो रिपोर्ट, इंदिया पोस्त डियूस